हेलो बच्चों, अगले टॉपिक में आपको दिया गया है electric dipole. जो हमारा टॉपिक है electric dipole. Electric dipole क्या होता है, देखिए डेफिनेशन के according an electric dipole is a pair of equal and opposite point charges. जो electric dipole होता है उसके जो चार्जेस होते हैं वो इक्वल होते हैं लेकिन अपोजिट होते हैं। मतलब हम इस तरीके से लिख सकते हैं, मान लिया कि ये है और एक पॉइंट ये है, कोई दिक्कत यहाँ पे? इक्वल एंड अपोजिट का मतलब ये माइनस क्यू ले लिया, ये प्लस क्यू ले लिया। देखो चार्ज तो यहाँ पे भी क्यू है और यहाँ पे क्यू है, लेकिन कैसे हैं, इक्वल हैं और साथ ही क्या है, अपोजिट भी हैं। <coughs> अपोजिट कैसे कह सकते हो, ये प्लस का है, ये माइनस का क्यू है। Equal and opposite point charge separated by a small distance. किसके साथ ये कौन सी जो डिस्टेंस होगी वो कैसी होगी, स्मॉल डिस्टेंस होगी। स्मॉल डिस्टेंस का मतलब जो बीच की डिस्टेंस होगी वो टू एल होगी। यहां तक समझ में आया। अब बात करते हैं electric dipole की। तो अगर हम डाइपोल की बात करें, मान लिया ये माइनस क्यू हो गया, ये प्लस क्यू हो गया, ये बीच की डिस्टेंस क्या हो गई, टू एल हो गई। और जो डाइपोल होता है, डाइपोल को रिप्रेजेंट करते हैं पी से। किससे रिप्रेजेंट करेंगे, डाइपोल को रिप्रेजेंट करते हैं पी से। तो जो पी की डायरेक्शन होगी वो माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ होगी। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। अगला टॉपिक है dipole moment. Dipole moment भैया क्या होता है? The dipole moment is a measure of the strength of electric dipole. जो dipole moment होता है वो electric dipole की स्ट्रेंथ को मेजर करता है। It is a vector quantity. और ये किस टाइप की क्वांटिटी है? ये वेक्टर क्वांटिटी है। Whose direction is from negative charge to positive charge. अभी अब मैं आपको बताया भी था कि जो इसकी डायरेक्शन होगी वो किधर से किधर होगी, निगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ। ये डायरेक्शन किधर रिप्रेजेंट कर रही है, माइनस से हम चले किधर, माइनस से चले और किधर जा रहे हैं हम लोग, प्लस क्यू की तरफ, मतलब निगेटिव टू पॉजिटिव डायरेक्शन हो जाएगी। यहां तक आपके समझ में आया। Dipole moment is equal to the product of the magnitude of either charge and distance between them. तो जो dipole moment होता है, जो P होता है, वो क्या होता है, P equal to होता है product of charge and distance. और डिस्टेंस क्या दी गई थी, टू एल दी गई थी। बीच की डिस्टेंस क्या दी गई, देखो फिगर में बीच की डिस्टेंस टू एल दी गई और चार्ज क्या दिया गया, क्यू दिया गया है। चाहे ये वाला ले लो चाहे ये वाला ले लो, क्योंकि यहाँ पे हम कभी भी साइन नहीं लिखते, निगेटिव साइन और पॉजिटिव साइन से हमें मतलब नहीं है। हमें क्या लेना पड़ेगा, इसका केवल मैग्नीट्यूड लेते हैं। मैग्नीट्यूड का मतलब तो जानते ही होंगे, सिर्फ केवल चार्ज को लेंगे, क्यू को लेंगे, इसके कोई भी साइन हम नहीं लेंगे। तो P equal to कितना हो जाएगा, Q into two L हो जाएगा। ठीक है, एक क्वेश्चन देख लेते हैं, इसी टॉपिक पर आधारित एक क्वेश्चन देख लेते हैं। An electric dipole consist of a positive and negative charge of four microcoulomb. मतलब क्यू की वैल्यू दी गई है, क्यू की जो वैल्यू दी गई है वो दी गई फोर माइक्रोकूलाम, और फोर माइक्रोकूलाम को अगर हमें कूलाम में चेंज करना है तो four into ten to the power minus six coulomb करेंगे, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। अच्छा, बी, फिर उसके बाद लिखा each placed at a distance of five millimetre, मतलब जो बीच की डिस्टेंस टू एल दी गई है, टू एल तो होती है बीच की डिस्टेंस, वो दी गई फाइव एम एम दी गई है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। एम एम को अगर हमें चेंज करना है मीटर में तो क्या करेंगे, five into ten to the power minus three metre. तो टू एल की वैल्यू भी निकल आई, और हमें फाइंड क्या करना है, कैलकुलेट द dipole moment. और dipole moment अभी हमने थोड़ी देर पहले फार्मूला लिखाया है आपको, P इक्वल टू होता है Q into two L, तो P इक्वल टू लिखेंगे हम लोग Q into two L, तो P equal to Q into two L लिखेंगे जब, तो वैल्यू लिख लेते हैं हम लोग, P equal to Q की वैल्यू, Q की वैल्यू है four into ten to the power minus six into twelve की वैल्यू लिखेंगे। ट्वेल्व की वैल्यू कितनी दी गई, five into ten to the power minus three, five into ten to the power minus three, ठीक है। तो चार का गुणा पाँच में करोगे, फोर का मल्टीप्लाई फाइव में करोगे तो फोर फाइव जा ट्वेंटी, माइनस सिक्स और माइनस थ्री, अगर पावर का मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस में ही पावर है, माइनस में पावर ऐड हो जाएँगी, माइनस सिक्स और माइनस थ्री माइनस नाइन, क्योंकि मल्टीप्लीकेशन में पावर ऐड हो जाती है और दोनों माइनस माइनस में है तो माइनस का नाइन हो जाएगा। अच्छा, अब हमें करना क्या है, वैल्यू निकालनी है। और देखो एक पावर अगर इसे दे दें, एक पावर माइनस की इधर दे दें, तो जब एक पावर यहाँ पे घटेगी तो यहाँ पे 2.0 पर दशमलव आ जाएगा। या फिर इस तरीके से अगर नहीं समझ पा रहे हो तो हम दूसरे तरीके से समझा सकते हैं, बीस into ten to the power minus eight into ten to the power minus one. इस माइनस वन को डिवाइड में ले आओ, कहाँ ले आओ, डिवाइड में। डिवाइड में लाने का मतलब माइनस की पावर किसमें हो जाएगी, प्लस में, ठीक है। दस की पावर वन, ठीक है, दस की पावर वन का मतलब वन पावर कोई मायने नहीं रखती है, तो क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी लिख सकते हैं into ten to the power minus eight लिख सकते हैं। Ten to the power one का मतलब टेन ही होता है, ठीक है। जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, पी इक्वल टू कितना निकल आएगा, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया तो पी इक्वल टू निकल आएगा two into ten to the power minus eight. और जो पी होता है उसकी जो यूनिट लिखते हैं वो कूलाम इंटू मीटर लिखते हैं, कूलाम इंटू मीटर लिख देंगे, ठीक है, समझ में आया।